बारिश के मौसम में गर्मा गर्म चाय के साथ पकौड़े खाना सभी लोग बहुत पसंद करते हैं। तो आज मैं आप सभी के साथ शेयर करने जा रही हूँ बहुत ही आसान तरीके से ये टेस्टी और कुरकुरी मूंग दाल पकौड़े की रेसिपी, जिसे कि बनाना बहुत ही आसान है। तो इस रेसिपी को आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और फ्रेंड्स, अगर आपको ये मेरी आज की रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन को प्रेस करके ऑल नोटिफिकेशन को ज़रूर से ऑन कर लें ताकि मेरे जितने भी न्यू रेसिपीज़ हैं उसकी नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तो चलिए इसे हम बनाना स्टार्ट करते हैं। तो इसे बनाने के लिए मैंने यहाँ पे एक कप ये moong dal लिए हैं। अगर आप ग्राम में देखते हैं तो करीब ये डेढ़ सौ ग्राम moong dal है और फ़िलहाल मैंने यहाँ पे बिना छिलके वाला ये moong dal लिया है। अगर आपके पास छिलका सहित वाला moong dal है तो आप वो भी यूज़ कर सकते हैं। तो अब सबसे पहले इसे हम तीन से चार बार पानी से अच्छे से धो लेंगे ताकि इसमें जो भी स्टार्च वगैरह हो वो पूरी तरह से निकल जाए। तो देखिए मैंने इसे अच्छे से धो लिया है। अब इसमें हम ज़रूरत के अकॉर्डिंग पानी डालकर इसे कम से कम दो से तीन घंटे के लिए साइड में रखेंगे ताकि ये अच्छे से फूल कर सॉफ्ट हो जाए। करीब तीन घंटे हो चुके हैं और अब ये दाल पूरी तरह से फूल कर रेडी हो चुका है। कभी आपको पकौड़े जल्दी में बनाना हो ना तो आप दाल को गर्म पानी में भिगोने के लिए रखें, जिससे कि दाल आधे घंटे में ही फूल कर रेडी हो जाएंगे। अब सबसे पहले इस दाल में जो भी एक्स्ट्रा पानी है उसे हम निकाल कर फेंक देंगे। ध्यान रखिएगा कि इसमें पानी बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए। देखिए मैंने इसमें जो भी पानी था उसे निकाल कर फेंक दिया है। अब हम एक मिक्सी जार लेंगे और इस दाल को इसमें डालकर इसे दरदरा पीस लेंगे। ध्यान रखिएगा कि इसे हमें एकदम फाइन पेस्ट की तरह बिल्कुल भी नहीं पीसना है। इसे हम दरदरा रखेंगे ताकि मूंग दाल पकौड़े बहुत ही क्रिस्पी और टेस्टी बने और इसे पीसने में बहुत ही कम वक्त लगते हैं। ध्यान रखिएगा कि इसमें हमें पानी बिल्कुल भी ऐड नहीं करना है। अगर दाल अच्छे से भिगोया हुआ होगा तो ये बिना पानी के ही अच्छे से पीस कर रेडी हो जाएगा। अब इसमें हम करीब आठ से दस लहसुन की कलियां डालेंगे और करीब एक इंच अदरक के टुकड़े को मैंने इस तरीके से छोटे-छोटे पीसेस में कट करके डाला है ताकि लहसुन और अदरक दाल के साथ ही पिस जाए। अब ढक्कन लगा के इसे हम दरदरा सा पीस लेंगे। तो देखिए दाल को मैंने किस तरीके से दरदरा रखा है। अगर हम दाल को एकदम फाइन पेस्ट की तरह पीस देंगे ना तो फिर पकौड़े जो है वो कुरकुरे नहीं बनेंगे। तो ध्यान रखिएगा कि हमें दाल को दरदरा सा रखना है। अगर चाहे तो आप इससे भी ज़्यादा दरदरा रख सकते हैं, लेकिन इससे ज़्यादा बारीक आपको इसे बिल्कुल भी नहीं पीसना है। और आप इसकी कंसिस्टेंसी को देख सकते हैं, बिल्कुल परफेक्ट है। ये बिल्कुल भी ज़्यादा गीला नहीं है, क्योंकि अगर ये मिक्सचर ज़्यादा गीला होगा तो फिर पकौड़ों को हम सही शेप नहीं दे पाएंगे। अब इसे हम साइड में रखेंगे। अब इस पकौड़े को और भी ज़्यादा टेस्टी बनाने के लिए इसमें हम आलू भी डालेंगे। तो यहाँ पे मैंने दो मीडियम साइज़ के आलू को छील कर ऐसे पानी में रखा था ताकि ये काले ना पड़े। अब एक ग्रेटर की मदद से इसे हम लच्छों में इस तरीके से ग्रेट कर लेंगे। यहाँ पे मैंने थोड़ा सा मोटा ग्रेटर यूज़ किया है। आप चाहे तो आलू को चाकू की मदद से छोटे-छोटे पीसेस में भी कट कर सकते हैं, या फिर आप चाहे तो इस तरीके से ग्रेट करके भी यूज़ कर सकते हैं।
और अगर आप इस पकौड़े में आलू नहीं डालना चाहते हैं तो आप आलू बिल्कुल भी ना डालें, लेकिन अगर आप आलू डालना चाहते हैं इस पकौड़े में तो ज़रूर डालें। ये पकौड़े आलू के साथ बहुत ही टेस्टी बनते हैं। अब इस ग्रेट किए हुए आलू को हम पानी में डुबो कर रखेंगे ताकि ये काले ना पड़े। और सेम तरीके से बचे हुए आलू को भी हम ग्रेट कर लेंगे और इसे भी हम तुरंत पानी में ही डाल देंगे ताकि इसका कलर चेंज ना हो। तो यहाँ पे मैंने दोनों आलू को ग्रेट कर लिया है। अब इसे हम करीब तीन से चार पानी से अच्छे से धो लेंगे ताकि इसमें जो भी स्टार्च है वो पूरी तरह से निकल जाए। तो देखिए करीब तीन से चार पानी से धोने के बाद अब ये पानी पूरी तरह से क्लियर हो चुका है और अब ये आलू के लच्छे पूरी तरह से यूज़ करने के लिए रेडी है। तो अब पकौड़े बनाने के लिए इस पिसे हुए moong dal में हम बाकी की सारी चीज़ें ऐड करेंगे। तो यहाँ पे मैंने करीब तीन से चार हरी मिर्च को एकदम बारीक काट के डाला है। साथ ही इसमें हम एक मीडियम साइज़ का प्याज भी डालेंगे। तो यहाँ पे मैंने प्याज को ऐसे पतले पतले स्लाइसेस में कट करके डाले हैं। आप चाहे तो प्याज को एकदम बारीक काट के भी डाल सकते हैं। इसमें हम बारीक कटा हुआ या फ्रेश हरा धनिया भी डालेंगे। यहाँ पे मैंने ये हरा धनिया थोड़ा सा ज़्यादा ही डाला है क्योंकि पकौड़े में ये हरे धनिए का टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। अब इसमें हम कुछ मसाले भी ऐड करेंगे। तो इसमें हम एक चौथाई छोटी चम्मच के करीब ये हल्दी पाउडर डालेंगे। साथ ही तीखापन के लिए इसमें हम आधी छोटी चम्मच ये लाल मिर्च पाउडर डालेंगे। आधी छोटी चम्मच इसमें हम ये धनिया पाउडर डालेंगे। साथ ही इसमें हम आधी छोटी चम्मच ये जीरा पाउडर भी डालेंगे। एक चौथाई छोटी चम्मच इसमें हम ये काली मिर्च पाउडर भी डालेंगे। साथ ही इसमें हम थोड़ा सा हींग भी डालेंगे। अगर आप हींग पसंद नहीं करते हैं तो आप इसमें हींग ना डालें। अब पकौड़े को चटपटा और हल्का सा खटास के लिए इसमें हम आधी छोटी चम्मच ये आमचूर पाउडर डालेंगे। अगर आमचूर पाउडर घर में अवेलेबल ना हो तो इसके जगह पे आप चाट मसाला भी डाल सकते हैं। अब इसमें हम करीब एक छोटी चम्मच साबुत धनिया और जीरे को इस तरीके से दरदरा सा कूट कर डालेंगे। इससे पकौड़े बहुत ही टेस्टी बनते हैं, तो आप साबुत धनिया और जीरा इसमें थोड़ा सा ज़रूर से डालें। अब इसमें हम ये आलू के लच्छे डालेंगे। ध्यान रखिएगा कि इन आलू के लच्छों को हम पानी में से एकदम निचोड़ कर निकालेंगे, क्योंकि अगर इसमें पानी रह गया तो फिर जो पकौड़े का मिक्सचर हमने बनाकर रेडी किया है ना वो पतला हो जाएगा और फिर पकौड़े जो है वो क्रिस्पी नहीं बनेंगे। इस बात का आप ज़रूर से ध्यान रखें कि हमें आलू को इस तरीके से एकदम पानी में से निचोड़ कर निकालना है। अब इस पकौड़े को और भी ज़्यादा क्रिस्पी बनाने के लिए इसमें बस हम दो छोटे चम्मच चावल का आटा डालेंगे। इन केस घर में चावल का आटा अवेलेबल ना हो तो आप इसमें दो छोटी चम्मच सूजी भी डाल सकते हैं। और अगर आपको पकौड़े ज़्यादा क्रिस्पी पसंद नहीं है तो आप इसमें सूजी या फिर चावल का आटा ना डालें। अब लास्ट में इसमें हम टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक ऐड करेंगे। तो यहाँ पे मैंने करीब डेढ़ छोटी चम्मच ये नमक ऐड किया है। ध्यान रखिएगा कि नमक हमेशा आप पकौड़े को बनाने वक्त ही डालें, क्योंकि प्याज जो है वो नमक डालने के बाद पानी को रिलीज़ करेगा, जिससे कि ये मिक्सचर थोड़ा सा ढीला होगा। तो जब आपको पकौड़े बनाने हो उसी वक्त आप इसमें नमक डालें, नहीं तो सारी चीज़ों को मिक्स करके आप इसे पहले भी रख सकते हैं और जब आपको पकौड़ों को फ्राई करना हो उस वक्त आप इसमें नमक डालें। तो देखिए ये सारी चीज़ें अच्छे से मिक्स हो चुके हैं और मिक्स होने के बाद आप देख सकते हैं इसकी कंसिस्टेंसी को बिल्कुल परफेक्ट है, ये ज़्यादा गीला बिल्कुल भी नहीं है।
आप अपने पसंद के अकॉर्डिंग छोटे बड़े जैसे भी पकौड़े बनाना चाहते हैं उसके अकॉर्डिंग आप बना सकते हैं। आप चाहे तो इसे गोल शेप में भी बना सकते हैं, जैसे भी आपको पकौड़े पसंद हो आप अपने अकॉर्डिंग बना सकते हैं। देखिए इन्हें शेप देना भी बहुत ही आसान है। अगर ये मिक्सचर ज़्यादा गीला होगा तो फिर इस तरीके से आप पकौड़ों को शेप नहीं दे पाएंगे, तो इसीलिए दाल को बिना पानी डाले पीसना बहुत ज़रूरी है। तो चलिए अब हम पकौड़ों को फ्राई करना स्टार्ट करते हैं। तो इसके लिए कढ़ाई में हम तेल को गर्म होने के लिए रखेंगे और यहाँ पे हमें तेल को मीडियम गर्म करना है। ज़्यादा तेज़ गर्म तेल बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए। चेक करने के लिए मैंने इसमें थोड़ा सा ये मिक्सचर डालकर देखा है। आप देख सकते हैं तेल बिल्कुल परफेक्ट गर्म है, क्योंकि अगर तेल ज़्यादा गर्म हुआ तो फिर पकौड़े डालते ही ऊपर से डार्क हो जाएंगे और अंदर से फिर वो कच्चा रह जाएगा। और अगर तेल सही से गर्म नहीं हुआ, अगर वो कम गर्म रहा तो फिर पकौड़े जो है वो तेल पी लेंगे। तो इस बात का आप ज़रूर ख्याल रखें कि तेल हमें यहाँ पे मीडियम गर्म करना है। अब एक एक करके पकौड़ों को हम इसमें तलने के लिए डालेंगे। यहाँ पे आप अपने पसंद के अकॉर्डिंग जैसे भी छोटे बड़े पकौड़े पसंद करते हैं उसके अकॉर्डिंग आप बना सकते हैं, या फिर आप अपने पसंद के अकॉर्डिंग इन्हें राउंड शेप में भी बना सकते हैं। कढ़ाई में जितनी जगह थी उसके अकॉर्डिंग पकौड़ों को तलने के लिए मैंने डाल दिया है। फ्लेम को मीडियम रखेंगे और यहाँ पे करीब मुझे दो से तीन मिनट हो चुके हैं। तो इस तरीके से चलाते हुए पकौड़ों को हम पलट लेंगे ताकि ये चारों तरफ से अच्छे से सिक जाए। और इन पकौड़ों को तलने में ज़्यादा वक्त बिल्कुल भी नहीं लगता है। एक बैच के पकौड़ों को तलने में हमें यहाँ पे करीब सात से आठ मिनट ही लगेंगे। तो देखिए ये पकौड़े बहुत ही अच्छे से सिक रहे हैं। जब ये चारों तरफ से अच्छे गोल्डन हो जाए तब इसे हम निकाल लेंगे। तो करीब सात से आठ मिनट में आप देख सकते हैं सभी पकौड़े अच्छे से फ्राई हो चुके हैं। आप इसके कलर को भी देख सकते हैं, बहुत ही प्यारा कलर आया है। तो बिल्कुल इसी तरीके से आपको भी पकौड़ों को फ्राई करना है। तो अब इसे हम इसका जो भी एक्स्ट्रा ऑयल है उसे निकालते हुए अलग प्लेट में निकाल लेंगे। और बस सेम तरीके से ही बचे हुए सभी पकौड़ों को हम तलकर रेडी कर लेंगे। तो देखिए बाकी के पकौड़े भी बहुत ही अच्छे से फ्राई हो चुके हैं, तो इसे भी हम निकाल कर अलग प्लेट में रख लेंगे। सेम गरम तेल में ही मैंने यहाँ पे कुछ हरी मिर्चों को भी फ्राई कर लिया है। इन पकौड़ों के साथ ये हरी मिर्चें खाने में बहुत ही टेस्टी लगती है। तो अगर आप हरी मिर्च खाना पसंद करते हैं तो सेम गरम तेल में ही आप इसे फ्राई कर सकते हैं। और देखिए ये पकौड़े बहुत ही अच्छे से सिक चुके हैं और ऊपर से आप देख सकते हैं कितना ज़्यादा ये क्रिस्पी है। तो चलिए अब इसे हम गर्मा गर्म सर्व कर लेते हैं। आप इस मूंग दाल के पकौड़े को धनिया पुदीने की हरी चटनी या फिर टमाटो केचप के साथ सर्व कर सकते हैं। ये पकौड़े खाने में बहुत ही टेस्टी लगते हैं, बच्चे हो या बड़े सभी लोग इसे बहुत पसंद करेंगे। तो इस बारिश के मौसम में आप इस पकौड़े की रेसिपी को इस तरीके से एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा, आपको ये बहुत ही पसंद आएगा। और फ्रेंड्स, अगर आपको ये मेरी आज की रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन को प्रेस करके ऑल नोटिफिकेशन को ज़रूर से ऑन कर ले ताकि मेरी जितनी भी न्यू रेसिपीज़ आए उसकी नोटिफिकेशन आपको मिल सके। और वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। तो चलिए फिर मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।